नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करने वाले हैं पश्चिमी उत्तर प्रदेश NRC और CAA के बारे में। हमारे साथ एक खास मेहमान हैं जयंत चौधरी, ये फॉर्मर एमपी हैं मथुरा से। आपका स्वागत है न्यूज़ क्लिक में। पहले हमें एक तरह का ले ऑफ द लैंड बताइए कि पश्चिमी उत्तर प्रदेश में जब से CAA पास हुआ है, हालात कैसे हैं?
देखिए, कई ज़िले बुरी तरह प्रभावित हुए क्योंकि और ये चीज़ें रिपोर्ट भी हुई हैं। लोगों में काफ़ी समय से एक नाराज़गी थी सरकार के खिलाफ़ और एक भय का वातावरण बना हुआ है। योगी जी भी आते हैं तो जिस तरह से उन्होंने एक टोन सेट किया, उनकी जो शैली है काम करने की, ठोक देने की बात उन्होंने कही, तो जो भी लोग मुख्यधारा से बाहर हैं कहीं ना कहीं उनके मन में एक डर था। और जब ये CAA का निर्णय आया तो लोगों को लगा कि अब पानी ऊपर चढ़ चुका है, तो काफ़ी तादाद में लोग सड़कों पे आए। पुलिस ने प्रयास भी किए होंगे काबू में लाने को, लेकिन जब योगी जी ने पूरे प्रदेश में धारा 144 लगा रखी थी
जी, लगा रखी थी जी,
और बल्कि है अभी भी, तो सुप्रीम कोर्ट के कश्मीर के संदर्भ में अभी एक फैसला आया है, उसका भी अभी तक सर संज्ञान जो है योगी जी ने नहीं लिया। तो जब 144 लगा रखी थी, उसके बाद फिर मैजिस्ट्रेट को तय करना होता है कि जो भीड़ आएगी, अगर चार से ज़्यादा लोग एकत्रित कहीं एक स्थान पे होते हैं तो क्या उससे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ख़राब हो सकती है कि नहीं, क्या कोई सीधा कोई ख़तरा इससे बनता है कि नहीं। लेकिन कोई एप्लीकेशन ऑफ माइंड नहीं हुआ। लखनऊ से तय हुआ, योगी जी ने कहा कि नहीं, इस मुद्दे पे बिल्कुल भी कोई सड़क पे नहीं आना चाहिए। और उसका प्रभाव ये हुआ कि जो दबाव लखनऊ से दिया गया तो फिर पुलिस वालों ने भी अति की। बिजनौर में आपने देखा, मुजफ्फरनगर में मैंने खुद जाके देखा, मेरठ में मैंने देखा, और संभल में मैं उन दोनों परिवारों से मिला जिन जिनके बिल्कुल नौजवान थे, कोई लेना देना उनका राजनीति से नहीं था, कोई उनके विरुद्ध उसके पहले कोई आपराधिक मामले किसी के खिलाफ दर्ज नहीं थे, बेहद गरीब लोग थे और वो ही इस क्रॉस फायर में फंसे। तो आ, पुलिस का भी अपना एक भूमिका होनी चाहिए थी इस पूरे में कंट्रोल करने में, या समाज को एक वो स्थान दिया जाता कि आप आपकी ये जगह है, आपका अधिकार है, आप संसद ने कानून पारित किया है, लेकिन अभी वो संवैधानिक है कि नहीं, ये एक, एक हर्डल अभी भी बाकी है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट भी इसको तय करेगा। और एक नागरिक के रूप में सबको हक होता है, पार्लियामेंट के कानून पे भी आप सवाल तो उठा ही सकते हो ना।
जी।
अगर वो स्पेस दे दी जाती पब्लिक को पहले से बातचीत करके जो भी लोग आंदोलन कर रहे थे, सड़क पे आए थे, अगर एक नरमाई से उनके आगे पेश किया जाता तो शायद इस तरह से हिंसा नहीं होती।
जी, एक बात बताएँ, क्या आपको वहाँ जाके उत्तर प्रदेश में अलग जगहों में आप जब विज़िट पे गए, आपको लगा कि लोगों को ये समझ आ गया है कि वाकई में CAA क्या है, NRC क्या है?
देखिए, समझ में तो मोटा मोटी आता है क्योंकि लोग कितना कानून बन गया हो लेकिन धारा बाय धारा किसने पढ़ा है।
तो उनको क्या लगता है, मतलब कि प्रोटेस्ट करने की वजह क्या है?
वजह क्या है कि लोग ये जानते हैं कि जो भी हमारी इस क्षेत्र की मैं बात करूँ पश्चिमी यूपी की, तो गंगा जमुनी तहजीब रही है। व्यापार हो, संबंध हो, सामाजिक उठना बैठना, सब कुछ जो है उसका मुख्य आधार ये रहा है कि आपस में रिश्ते अच्छे रहे। पिछले कुछ सालों से बीच में अविश्वास पैदा हुआ, दरार पैदा हुई, घटनाएं हुई, लोग उससे ऊपर उठना चाहते थे और लोग ये महसूस कर रहे हैं कि अब ये जो कानून आ गया है इसका मुख्य आधार ही ये अगर हो जाएगा नागरिकता का धर्म, तो फिर दोबारा वो दरारें पैदा होंगी।
जी।
और उनको ये लगा कि BJP ये चाहती है कि अगले चुनाव तक इसको तनाव को बना के रखना है ताकि हर मोहल्ले में देश में एक पड़ोसी दूसरे पड़ोसी की शिकायत करे कि ये जो है भारत का नागरिक नहीं है, इसके जो है कागज़ दिखवाए।
जी।
तो ये एक तनाव बना के रखना चाहते हैं और इसलिए लोगों को ये पता लगा तब एक कानून के एक धारा के विरुद्ध नहीं, लेकिन इस इस राजनीति के खिलाफ लोगों ने अपनी आवाज़ उठाई।
ये इतना लोगों को समझ आ गया कि हमें बांटने की एक तरह की तरकीब है।
जी हाँ, और एक व्यापक तौर पे एक डर भी है लोगों को, क्योंकि जब एक स्टेट पूरे बर्डन को, बोझ को शिफ्ट कर देता है नागरिकों पर। Modi जी ने कहा था काले धन के खिलाफ लड़ाई लड़नी है और तपस्या जो है सब नागरिकों से करवा दी, तो वो भी एक डर है।
जी।
गांव में किसी पे कागज़ नहीं होते, देहात में कागज़ नहीं होते। जो मजदूरी करता है झारखंड से, बिहार का आदमी मुंबई गया है, वो उत्तर प्रदेश का आदमी वहाँ टैक्सी चला रहा है। बड़े बड़े शहरों में, दिल्ली में जहाँ हम यहाँ बैठे हैं, यहाँ दिल्ली का मूल निवासी कितने लोग हैं। तो बाहर से जब वो आए, कुछ लोग घर छोड़ के आए, और महिलाओं का विशेष तौर पे आप देखेंगे शादी करके गई, शादी फिर स्थितियाँ परिस्थितियाँ बदली, उस घर में रहती ही नहीं रहती हैं, उनके कागज़ हैं कि नहीं।
जी, एक ख़ास चीज़, मतलब एक ख़ास नज़ारा हमने देखा बार बार यूपी में से कि वीडियो आ रहे हैं कि कहीं पे जो लोकल लोग हैं, यानी कि सिविलियन कपड़ों में लोग मुसलमानों के घरों पे हमला कर रहे हैं। अम, कितना कम्युनल हो गया है, कितना डिवाइड हो गया सोसाइटी।
देखिए, योगी जी जब से आए हैं, इस एक यूपी की मैं बात कर सकता हूँ कि ये अब पूरी तरह से सरकार में और भारतीय जनता पार्टी में ज़्यादा अंतर नहीं रहा। तो एक तरह से इंस्टीट्यूशनलाइज, संस्थागत तरीके से अपने लोगों को हर संस्था में बैठाना, जो संस्थाएं हैं लोकतंत्र के लिए जो काम करती हैं, उनको भी अपने इस दायरे में शामिल करना, ये इनकी रणनीति का हिस्सा है। सारे यूनिवर्सिटीज़ में आप अपॉइंटमेंट देख लीजिए, बिना आरएसएस के बैकिंग के कोई आदमी इस देश में किसी विश्वविद्यालय में वीसी आज नहीं बन सकता। आप पुलिस ने एक विशेष योजना चलाई, पुलिस मित्र, उसमें जिस तरह के लोगों को भर्ती किया है, मैं नहीं जानता उनका मानक क्या था, उनकी फिटनेस क्या थी, उनकी सोच क्या थी, उनकी ट्रेनिंग क्या उनको दी गई, या उन, उनसे क्या काम पुलिस कराना चाहती थी।
जी।
हमने ये देखा कि इस दंगे में, और मैंने खुद एक वीडियो को ट्वीट किया था जो काफ़ी वायरल हुई, जो मुझे एक मेरठ के एक वरिष्ठ नागरिक ने मुझे दी थी और फिर मैंने उसको ट्वीट किया, जो ये दिखा रहा था कि पुलिस लाइन है, दूसरी तरफ भारत का झंडा लेके भीड़ है आंदोलन कर रही, इस तरफ सिर्फ पुलिस की गाड़ियां हैं, एक पुलिस की गाड़ी आती, एक गाड़ी आती है प्राइवेट, जिस पे आजकल हनुमान जी भी बहुत नाराज़ से दिखते हैं, कुछ गाड़ियों पे लगा रखा है स्टिकर, तो भगवानों में भी अब ये मुद्राएं निकल के आ रही हैं।
जी। जी।
तो वो गाड़ी आती है, BJP का एक नॉन पदाधिकारी गाड़ी से निकलता है, पुलिस का डंडा लेके गाड़ी से निकाल के अपने एक साथी को देता है। तो पुलिस लाइन जो सुरक्षित होनी चाहिए थी कि उन्होंने लाइन तय करी थी कि इसके आगे हम आंदोलन को, आंदोलनकारियों को नहीं जाने देंगे, उसके पीछे एक प्राइवेट व्हीकल कैसे आती है, उससे उतर रहे लोग जो पुलिस में नहीं हैं, एक पार्टी के सदस्य हैं, उनके हाथ में डंडा कैसे है और वो उसमें शामिल कैसे हैं।
जो डंडे बांटता है।
तो कई सवाल उठे हैं और ये सिर्फ मेरठ की बात तो हमें पता लग रही है, फिरोज़ाबाद में भी ऐसी वीडियो निकल के आई हैं। और हमें मालूम है कि जब डीजीपी अभी तक ये नहीं स्वीकार रहे कि पुलिस की गोली से कोई मरा हो, हमें मालूम है कि जांच कैसे होगी।
जी।
इस पूरे मामले में कहीं जांच होनी नहीं है। इसलिए जहां मैं गया, मेरठ गया, मैं मुजफ्फरनगर गया, उन परिवारों की यही मांग थी कि अब जो होना था हो गया, उन्हें उम्मीद भी नहीं है कि सरकार उनको कुछ देगी, क्योंकि आ, उनका घर का भी वही आधार था, वो लोग मजदूर थे, मजदूरी करते थे, ज़्यादा उनके पास कोई संपत्ति या और कोई आधार भी नहीं है लोगों का। लेकिन उन्होंने फिर भी कहा कि हम चाहते हैं कि न्याय मिले। और न्याय कैसे होगा अगर कोई इंडिपेंडेंट इंक्वायरी, कोई कम से कम एक जुडिशियल लेवल पे कोई जज के सुपरविजन में अगर कुछ हो, तब लोगों को विश्वास होगा कि हाँ।
तो वहाँ का सोशल फैब्रिक के बारे में पूछ रही थी कि अब कितना हिंदू और मुस्लिम के बीच में जो डिवाइड था, अब हमें ये सुनने में आता है कि लोग तो चाहते हैं कि शांति रहे, लेकिन जो लोकल एलिट्स हैं और जो पॉलिटिकल क्लास है वो नहीं चाहता।
आपने ठीक कहा है, जो आदमी समाज में रहता है, जिसकी समाज में जड़ें हैं, जो उस समाज पर निर्भर है, वो अपने कभी थाली में जिस पे खाता है उसमें छेद नहीं करना चाहता। जिनकी रूट्स नहीं हैं, जो यहाँ दिल्ली में रहते हैं, नौकरी करते हैं, मोस्टली मैं देख रहा हूँ कि उनको आप सोशल मीडिया पर देखो तो बहुत विरुलेंट एक एंगर उनके अंदर पड़ा हुआ है।
जी।
कहीं ना कहीं एज ए सोसाइटी सबको सोचना चाहिए, एक सेल्फ रियलाइजेशन हमको होना चाहिए, आत्ममंथन सबको करना होगा कि अंदर हमारे दिल में ये कटुता कहाँ से आई है।
मैं बहुत लोगों से मिलता हूँ, मैं फिर भी पॉजिटिव हूँ। मैं तो ये मानता हूँ कि लीडर को पॉजिटिव ही रहना चाहिए और मैं उम्मीद करता हूँ कि सोसाइटी के हर वर्ग को भी ये, में भी ये चेतना है। झगड़ा तो नहीं होगा, लेकिन जिस तरह से इसको दर्शाया जा रहा है पॉपुलर मीडिया में भी और पॉलिटिकल मशीनरी के थ्रू, BJP भी मैं आरोप लगाता हूँ कि उनका तो मुख्य काम ही है, उनके वर्कर का रह गया है, वो यही बात फैला रहे हैं। अब जामिया पे अटैक हुआ, एएमयू पे अटैक हुआ, जेएनयू पे अटैक हुआ, दर्शाया यह गया है कि एक विशेष वर्ग पे हम अटैक कर रहे हैं। इनके नाम मुस्लिम हैं, जवाहरलाल नेहरू जी के नाम पे तो कुछ भी देश में अब फ्री फॉर ऑल है, Modi जी तो कर सक कर ही सकते हैं, तो उनके वर्कर भी कर रहे हैं। अब इसके आगे क्या मौलाना आज़ाद यूनिवर्सिटी होगी या उस्मानिया यूनिवर्सिटी होगी जब चिन्हित करके ऐसे प्रहार होंगे? तो अभी गांव में रह रहे आदमी को शायद वो समझ नहीं है कि जेएनयू विश्वविद्यालय में सब वर्ग के सब तरह के लोग रहते हैं, इतनी अच्छी वो यूनिवर्सिटी है, गवर्नमेंट रैंकिंग्स में है। आ, वो जो लोग जानते हैं वो जानते हैं, लेकिन अभी धुरंधर प्रचार निचले स्तर पर यही हो रहा है कि पूरी तैयारी हो गई है, यही गुजरात मॉडल था और उसको लागू अब विधिवत तरीके से कानून बनाकर पार्लियामेंट के थ्रू हम करने वाले हैं।
अब इसी उत्तर प्रदेश में आ, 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 बिजली के दाम बढ़ रहे हैं और गन्ने के दाम नहीं बढ़ रहे, तो ये ये कैसे लोग इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं, स्वीकार कैसे हो जाता है कि चलिए हम NRC और मुसलमानों की बात करते हैं?
अब लोग भले भी होते हैं तो, और politics is about manipulation to a large extent, how you can manipulate the public mood, and they are very good at it. They have a very powerful machinery, well-oiled machinery that whose sole focus is winning elections. So जितना सरकार को चलाने में इनका ध्यान नहीं, उतना चुनाव लड़ने में बहुत विशेष ध्यान रहता है।
अब तो कोई खास चुनाव भी नहीं आ रहा, लेकिन
नहीं, चुनाव तो होते रहते हैं देश में। अब दिल्ली में आप देख रहे हैं, अब तो वही चल रहा है इनका प्रचार।
जी।
दिल्ली में आके कहते हैं ये तो बिजली जो है इन्होंने जितनी सब्सिडी दी पाँच गुना हम देंगे, मनोज तिवारी जी ने कहा।
जी।
और ये सब लोग यूपी से और बिहार से अपने क्षेत्र से आते हैं, हमारे राज्य की भी देख लें क्या स्थिति है। पाँच गुना जो दाम है वो बिजली का, वही BJP की सरकार है। जहाँ कहीं चुनाव होता है, जब BJP की सरकार होती है तो कहते हैं डबल इंजन ग्रोथ है, दिल्ली में सरकार रहेगी, यहाँ भी सरकार BJP की बननी चाहिए। तो जहाँ यूपी में बहुमत की सरकार लखनऊ में दी है, बहुमत की इतनी बड़ी सरकार केंद्र में दी है, यूपी के लोगों को क्या फ़ायदा मिल रहा है उससे? बिजली का दाम बढ़ गया। आपकी सबसे बड़ी समस्या देहात में यह है कि इस ठंड में लोग तो हीटर ऑन कर लेते हैं, लेकिन किसान रात को भी 12 बजे, 2 बजे, 3 बजे तक अपने खेत में वहीं चारपाई लगा के सोने को मजबूर हो रहा है, हाथ में डंडा, हाथ में टॉर्च, because ये छुट्टे पशु, ये बहुत बड़ी समस्या बन गई है।
उसको अपनी फसल की तो रक्षा करनी पड़ेगी, और तो कोई आके करेगा नहीं चौकीदारी। जो लोग चौकीदार लिख रहे थे पिछले चुनाव के पहले अपने उस पे ट्विटर पे, उनमें से कोई चौकीदारी नहीं कर रहा किसान के लिए। तो रियल प्रॉब्लम्स उनकी वहीं के वहीं हैं और उन पे पॉलिटिकल फोकस भी हम लोग नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि अब दूसरे मुद्दे अब हावी हो गए। अब CAA, NRC ये एक है, बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, और अगर हम इस पे नहीं लड़ेंगे तो शायद फिर कल को कुछ नहीं बचेगा। हम अर्थव्यवस्था की बात करें, जब लोगों का मूल आधार इस देश में रहने का तय होने जा रहा है, ये भी बात जमती नहीं। लेकिन जो डायरेक्ट इम्पैक्ट के जो मुद्दे हैं, बेरोज़गारी के हैं और किसान के हैं, उन पे हम लोग सही रूप से जो लोग दुखी भी हैं उन तक नहीं पहुंच पा रहे हैं। तो ये मुझे लगता है विपक्ष को भी इसमें अपनी एक भूमिका अदा करनी चाहिए।
अब आपकी जैसे पार्टी है वो मान लीजिए कि एक माना कि एक छोटे एरिया में है उत्तर प्रदेश के, पर अब आप जब वहाँ जाते हैं 2000 की तुलना में रिसेप्शन कैसा है लोगों का?
2000 तो बहुत पुराना हो गया टाइम।
<laughs>
देखिए, अलग निगाह से तो देखते हैं।
2013
2013 में एक बहुत डिस्टेबलाइजिंग एक इवेंट हो गया था हमारे क्षेत्र में, और दंगों के बाद फिर लोगों ने नाराज़गी में ही वोट किया। लेकिन जब एक उस भावना से लोग वोट करते हैं तो फिर फैसला भी कलर हो जाता है। तो हमें उम्मीद है कि दोबारा नए सिरे से हम लोग काम भी कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं। बट प्रॉब्लम वही है कि यूपी में जो सरकार है वो बिल्कुल भी पॉलिटिकल ऑपोजिशन को स्पेस नहीं देना चाहती और क्रश करना चाहती है। मैं आपको बता दूं कि दिसंबर में ये जो दिल्ली में इतना विवाद चल रहा था, चर्चा चल रही थी, कोर्ट ने भी कहा प्रदूषण को लेकर, जो वाकई एक समस्या है, लेकिन सोल्यूशन ये हुआ कि उन्होंने पूरा बर्डन जो है सरकारों ने फार्मर पे शिफ्ट कर दिया। उन्होंने कहा कि चलो आप पराली तो है ही, साथ साथ गन्ने की पत्ती भी नहीं जलाएगा कोई। तो हमारे क्षेत्र में फिर एफआईआर होने लगे, लोग अधिकारी जाके जो है उनसे वसूली करना शुरू कर दिए, तो लोगों में बवाल था। हमने वहाँ रखा कि हम आंदोलन करेंगे, तो दिसंबर को हमने तारीख तय करी, बागपत में कलेक्टर को घेरने का कि हम अपने अपना पक्ष रखेंगे वहाँ। योगी जी ने कहा 144 लगी है। अभी 21 तारीख को मथुरा में हम लोग किसान के मुद्दों को लेके फिर करना चाहते हैं। अब जनवरी आ गई, अब तो अब कहीं कोई हिंसा नहीं हो रही, शांति है उत्तर प्रदेश में भी। अभी भी वहाँ डीएम ने हमारे जिलाध्यक्ष को कह दिया नहीं, मैं परमिशन नहीं दे सकता हूँ। तो
अभी भी क्या 144 तो मतलब नवंबर
लगी हुई है ना, अगर हम किसान के मुद्दों को लेकर धरना करना चाहते हैं तो प्रतिबंध का बहाना देके हम परमिशन नहीं दी जा रही। अब मैं 144 को तोड़ूं, और क्या रहा, कोई विकल्प नहीं रहा ना लोगों पे।
तो अब विकल्प शायद यही है कि लोग एक एक दो दो करके आंदोलन करें।
क्या, क्या दबाव बनता है, कौन उसको देख रहा है?
जी। जी।
तो प्रॉब्लम यह है कि अभी तो बहुमत है योगी जी के पास और पुलिस में भी का वो दुरुपयोग कर रहे हैं, लेकिन कब तक चलेगा?
जी। ये गन्ना के दाम, वो इनका मेन इलेक्शन प्लैंक था ये, लेकिन गन्ना का दाम वो बढ़ाते नहीं है।
अभी हज़ारों करोड़ का बकाया भी है और सरकारी मिलों ने भी इस बार समय पे नहीं दिया।
जी।
रमाला में उद्घाटन कई बार करने आने वाले थे मुख्यमंत्री जी, फिर टलता रहा टलता रहा कार्यक्रम, फिर वो उन्होंने उद्घाटन कर दिया कि अब हमने इसकी कैपेसिटी दुगनी कर दी। रमाला एक मिल है, बागपत बिल्कुल दिल्ली की सीमा पर ही लगा हुआ क्षेत्र है। और अभी भी अगर आप विज्ञापन देखेंगे उत्तर प्रदेश के, दिल्ली के अखबारों में, मीडिया में, पूरे देश में जो विज्ञापन आ रहे हैं, उसमें टॉप नंबर पे लिखा जाता है कि रमाला मिल का हमने दोहरीकरण कर दिया है कैपेसिटी का। सच्चाई ये है कि वो आधी भी नहीं चल रही है। तो गन्ने का ना तो समय पे भुगतान हुआ, फिर जो जिस तरह से लागत बढ़ रही है हर चीज़ की, आपका खाद का, डीजल का, बिजली आपने महंगी कर दी, उस हिसाब से आपने तीन साल में जिस तरह से लोगों को उम्मीद थी, आपने दाम नहीं बढ़ाए। तो ये भी इस इसको लोग वॉच तो कर ही रहे हैं।
इसका आपको लगता है कि
प्रभाव पड़ेगा, निश्चित पड़ेगा। 2017 में यही नहीं, जब असेंबली का इलेक्शन नहीं हुआ था, बिजनौर में, अपने बागपत में, मुजफ्फरनगर में, जगह जगह जाकर इन्होंने ये भी वादा किया था कि हम चौदह दिन में पेमेंट करेंगे। और साथ ही क्योंकि चौधरी चरण सिंह जी की ये कर्मभूमि रही है, Amit Shah जी ने कहा था इसको बिजनौर में कि यहाँ हम चौधरी साहब के नाम से एक विशेष योजना बनाएंगे, उसमें जितना भी देना पड़े, 500 करोड़, 1000 करोड़, 1500 करोड़, 2000 करोड़, जितना भी संसाधन जितने भी जुटाने पड़े, चौधरी चरण सिंह जी कृषि विकास योजना हर जिले में स्थापित की जाएगी। कहाँ है वो योजना?
तो यानी कि हर तरह का जो नाराज़गी, जो गुस्सा था, वो अब CAA और NRC के ज़रिए लोग
हाँ है, लेकिन इनके पास पिटारे में कई ऐसे मुद्दे हैं, तो डिस्ट्रैक्शन तो ये बना के रखेंगे, लेकिन वोटर आखिरकार समझदार है, सवाल तो लोग करने लगे हैं,
और जितना वो सवाल करेंगे उतना ही पुलिस तगड़े तौर से।
अब अब नहीं कर पाएंगे। अब आप लोगों का फोकस आ गया है और एक ऑल्टरनेट नैरेटिव भी हम लोगों ने सोशल मीडिया पे रखा कि ऐसे ऐसे हुआ है, तो वो मुझे लगता है कि यूपी में, मुझे तो विश्वास है वर्दी पहने हुए लोग भी जो हैं संस्कारी हैं, वो भी जानते हैं क्या अच्छा क्या गलत।
तो अब ये बताइए कि हिंदू और मुस्लिम दोनों आंदोलन कर रहे हैं इस कानून के खिलाफ?
कर ही रहे हैं। मैंने कहा आंदोलन कर रहे हो ना कर रहे हो, लेकिन एक एक डर तो लोगों में है। मैं कल बागपत के गांव में एक जगह तेरहवीं थी, एक, एक हमारे आर्मी में जवान थे, उनकी डेथ हो गई थी वाइल सर्विस ऑन ड्यूटी। मैं उस गांव में जब था तो वहाँ पे चर्चा हो रही थी, तो मतलब छुप माँ मैं ऐसे ही बैठकों में बैठ के लोग बात कर रहे थे इस पर, भाई कागज़ हैं बनवा के बनवाए हैं कि नहीं।
यही मतलब
और सरकारी आप अगर आंकड़े देखेंगे पिछले दो तीन महीने से भीड़ बन गई है सब सरकारी दफ्तरों पर, लोग अपने प्रमाण पत्र बनवाने लगे हैं। और यूपी ने तो ऐसा कमाल कर दिया कि देखिए अगर कोई रेफ्यूजी आता है तो उसको अपना पक्ष रखना होता है। और अभी ये भी नहीं मालूम कि क्या होगा, लागू हुआ था नहीं कि, कि नहीं, उससे पहले ही जो यूपी ने अपनी प्रक्रिया शुरू कर दी थी। फिर केंद्र सरकार ने उनको कहा कि कोई इसका कोई आधार नहीं है, उन्होंने हज़ारों की लिस्ट तैयार कर दी थी कि ये लोग लोग बाहर से आए हैं, सेटल हुए हैं, इनको हमें नागरिकता देनी है। तो ये भी हो रहा है,
तो यानी कि ऑलरेडी लोगों को लाइन में खड़ा किया जा रहा है जो नागरिक हैं।
बिल्कुल किया जाएगा। और अधिकारी जो आप दर, सबके दरवाज़ों खटखटा के भी आएंगे। अब तो NPR भी होने वाला है।
जी। तो आपकी मांग है कोई कि आप क्या चाहते हैं as a opposition leader?
I think the whole NRC and CAA combine is very dangerous if you look at it. इस इसी चीज़ को करने के और भी तरीके थे, लेकिन फिर उससे शांति भंग नहीं होती, तनाव नहीं बनता।
यानी कि कॉन्स्टिट्यूशन में अमेंडमेंट किया जाता।
नहीं, आप सिटीजनशिप बिल को अलग वर्डिंग कर लेते। परसिक्यूटेड माइनॉरिटीज़ तो आपने कहीं बिल में लिखा ही नहीं है।
जी।
आप धर्म का नाम ना लिख के या तो वो लिख देते, या 2004 में एक अमेंडमेंट हुआ था जिसमें इलीगल माइग्रेंट्स का एक टर्म रखा गया था। आ, हमारे यहाँ कोई रेफ्यूजी पॉलिसी नहीं है, और जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे आ, जो समझौते हैं, जो करार हैं रेफ्यूजीज़ को लेकर के, एक ह्यूमैनिटेरियन जो अप्रोच है, उसमें भी अभी तक भारत शामिल नहीं हुआ है। तो पहले आप आप ये तो डिसाइड करो कि इस देश का रेफ्यूजी कोई बन सकता है, कैसे बन सकता है, उसका प्रमाण क्या है, उसकी प्रक्रिया क्या है। तो जब इलीगल माइग्रेंट के आप टर्म को हटा देंगे और आप कहेंगे एक रेफ्यूजी की प्रक्रिया बना देंगे, तो अपने आप जो लोग आप शरण शरण तो देने की बात कर रहे हो, तो शरणार्थियों को आप शामिल कर पाएंगे। लेकिन उन्होंने जानबूझकर उन्होंने धर्म को आधार बनाया। अब मुझसे पूछिए, Amit Shah जी कहते हैं हम तो एक ह्यूमैनिटेरियन अप्रोच को, गांधीयन फिलोसफी को लेकर चल रहे हैं।
जी।
तीन देशों को आपने दिया है, अफगानिस्तान और पाकिस्तान। सात देश ऐसे हैं जहां आप रिलीजियस व्यूज़ के लिए परसिक्यूट किए जा सकते हो, बल्कि ब्लैस्फेमी के लिए कैपिटल पनिशमेंट तक दी जा सकती थी। वो अफगानिस्तान और पाकिस्तान उनमें शामिल है। उनमें दो परसेंट तक लोग, गैलप का एक पोल आया था, एथिस्ट हैं, और ये तो घोषित कर रहे हैं कि हम एथिस्ट हैं। बहुत लोग होंगे जो विश्वास नहीं करते होंगे किसी भी उसमें। क्या वो उनका प्रोसिक्यूशन नहीं हो रहा पाकिस्तान में? उनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन हो रहा है। तो ये क्या मतलब, अब धर्म को ही आप आधार बना देंगे क्या देश के लिए? जो लोग संविधान को मानते हैं, जो देश में एक आस्था रखते हैं, जो देश के लिए काम कर रहे हैं, अब वो बार बार साबित करेंगे, प्रूफ देंगे आपको।
क्या जनता धीरे धीरे करके ये कानून स्वीकार कर लेगी?
देखिए, अब CAA तो लागू कर दिया है सरकार ने, और अब लिटमस टेस्ट पॉलिटिक्स में होता है इलेक्शन। मैं समझता हूँ कि दिल्ली में बहुत इस पे आंदोलन भी हुआ है और दिल्ली में बुद्धिजीवी लोग भी रहते हैं और दिल्ली के विधानसभा चुनाव को ही आप लिटमस टेस्ट मान लीजिए कि क्या एक्सेप्टेंस है CAA, NRC, NPR की।
ठीक है, हमारे साथ जुड़ने के लिए बहुत शुक्रिया। Thank you for joining NewsClick.